तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे रियाक्शन्स और स्मॉल रिंग्स आप देखो जब भी स्मॉल रिंग सिस्टम्स होती हैं तो किस तरह से रियाक्शन करेंगे और जब भी कोई निकलियो फाइल या इलेक्टरो फाइल इसके साथ रियक्ट करेगा तो किस तरह से स्टीरू कि मेंस्ति करेंगे या फिर स्टीरीू सेलेक्टिविटी डिसाइट करेंगे ये आज की इस वीडियो में हम देखने वाले तो सबसे पहले small rings में देख लेते हैं अभी हमें देखना है 4-membered ring system अब देखो इसके पहले हमने क्या किया है 6-membered में देखा है कि किस तरह से हम stereo selectivity decide करते हैं तो 6-membered में हमने देखा है कि cyclohexene और cyclohexene दोनों में किस तरह से stereo selectivity decide किया जाता है तो आज के इस वीडियो में हम सबसे पहले देखें किस तरह से stereo chemistry या फिर reactivity होगी और reaction किस तरह से किया जाएगा तो सबसे पहले अगर हम बात करें 4-member cyclic ring की मतलब cyclobutane की तो यह जो cyclobutane ring होती है मतलब क्या है मतलब देखो यह जो बीच में hydrogens होंगे यह इस plane की ऊपर की तरफ होंगे इस दोनों उपर की तरफ है तो यह जो दोनों आटम से carbon के वह नीचे की तरफ है अब यहां पर क्या रहा है इसकी वज़े से यहां पर इसकी वज़े नीचे की तरफ क्या है क्या है मतलब यह जो बेंट जो रहा है जिस साइड में यह बेंट हुआ है अब इसका इसका यूज हम कहां पर करेंगे या फिस टी लिए इसका इससे आपको क्या हेल होगी मैं आगे जाके बताओं का तो जनरेली साइक्लो बेंट जो होती है वो स्लाइटली बेंट होती है जिसे मैंने अभी आपको बता दिया अगर हम बात करें लैक्टोन की तो देखो यहां पर एक लैक्टोन है हमें क्या करना है लैक्टोन मैंने डाल दिया वेस वेस क्या करेगा असरी प्रोटोन निकालेगा और इससे कर देगा इनोलेट में तो जब भी फोर में में इनोलेट बनता है तो यह होता है मतलब क्या होगा यह प्लेनर होगा मतलब अगर हम बात करें फ क्या है दोनों में difference तो है और जो इन। बनेगा हो । इसकी help से आगी जाके किस तरह से reaction करना है वहाले है तो चलो देखते हैं, एक्जाम्पलों समझ लेते हैं कि यहां पर रियाक्शन जो होगी वो किस तरह से होने वाली है इस केस में भी सबसे पहले आपके पास ELDA है यह एक बलकी बेस होता है बलकी नॉन निकलियोफिलिक बेस होता है यह प्रोटॉन निकालेगा और यहां पर क्या होगा लीथियम इनॉलेट का फॉर्मेशन होगा तो इस तरह से आपने यहां पर बनाया इनॉलेट और आपको बता है जब भी फोर्मेंपर रिम में लैक्टोन में इनॉलेट बनता है तो यह जो इनॉलेट है यह क्या होता है अब आपको क्या करना है आप इस की रियाक्शन करनी है इस इलेक्टोन फाइल के साथ मतलब इनॉलेट क्या करेगा अटाक करेगा यहां पर आए गगा और इसके उस्हुरू क्या होगा अटैक होगा अके रलाइड फे एक्स माइनस चला जाएक अब देख़ो जब रियाक्ष ऑपि तो उस पोजिशन पे क्या आ गया उस पोजिशन पे प्यच तो अल्रीक है यहां पर आ जायेगा और ग्रूप और कार्बोनीर से जन्रेट हो जाएगा और यहां पर इस पोजिशन पर है आई सो प्रोपेट डूप अब हमें करना क्या है हमें स्टीडू कि बतानी है कि यह जो यह जो आर गूरूब है वो कौन सी साइड में रहेगा ओके और पी एच गूरूफ कौन से साइड में रहेगा तो देखो जब बी जब भी इस फ्लैट इस सिस्टम में फ्लैट को मैं इंट्स टूं लेकर सिस्टम मैं अब steering repulsion कम किस साइड में है तो देखो यह डिसाइड करोगे कि इसके adjacent position पे या फिर link में वो carbon छोड़के और कौन से carbon पे group पे तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे यह जो group है आईसोब्रोफिल ग्रूप प्रेजेंट है तो हो सकता है कि आईसोब्रोफिल ग्रूप क्या है अब upside में है या फिर downside में है मैं इसे आजम कर लेता हो अभी के लिए कि यह कोंसे side में अब upside में present है अब जब यह incoming group आएगा आर ग्रूप यहाँ पर आएगा तो वो कौन सी साइट से आना रेफर करेगा जिस साइड में steric repulsion कम है अब steric repulsion कम कौन सी साइड में है देखो यह isopropyl group जो है वो कौन सी साइड में है अभी के लिए isopropyl group जो है वो है डाउन में मतलब डाउन साइड में ज़्यादा steric repulsion है इस आर प्रोफिल ग्रूप की वज़े से इसलिए जो भी group आने वाला है वो कहाँ से आएगा उसके opposite साइड से मतलब upside से आएगा तो पी-एच ग्रूप जो है आर लूप जो है पी-एच नहीं आर ग्रूप जो है वो आएगा upside से मतलब यह जो पी-एच है वो एटोमेटिक कहाँ पर चला जाएगा डाउन साइड में चला जाएगा तो इस तरह से fastest the room his team guideline me system में four members cyclic system में और यहाँ पर देख सकते हो यह जो आर डूप और जो आउइसो-प्रॉप गूप यह क्या है इनका relation बहुत आर डूप इस प्रॉप्रॉप इन दोनों का relation यहां पर ट्रांस है तो इस तरह से हम क्या करेंगे इस four member system में स्टीरोग कि मस्टी decide करें आगे और एक example देखते हैं अभी के लिए हमने देखा जब four member system में कोई double bond तो किस तरह से स्टीरोग कि मस्टी decide करोगे generally उस case में हम क्या करते हैं जिस side में बलकी group है उसके opposite side से आपको क्या करना है लेके आना है आपका incoming group अब यहां पर यह जो example है यहां पर क्या क्या हो रहा है देखो यह जो four member system है इसमें क्या है carbon group present है तो यह है ताइकलो-butanone तो यहां पर देखो reaction कैसे होगी यह जो एन बीएच reducing agent होता है और जो होते हैं अगर हम कार्गोनील की बात करें तो क्या करते हैं reducing agent जो है वो हाइट डिलाइड आइन ट्रांसफर करते हैं यह माइनस ट्रांसफर करते हैं तो बीएच फिए अगर हम बात करें यह बीएच यह होगा इस पर negative charge अब यह negative charge अगर उसे stabilize करना है तो यहां से यह क्या करता है यह माइनस को ट्रांसफर करता है किस पर इस कार्गोनील पर इसका क्या होगा reduction किया जाएगा अब देखो reduction किया जाएगा फ़र जो hydride आयर है तो किस साइड से attack करेगा यह हमें क्या करना है अभी decide करना पड़ेगा अब देखो यह जो actually four member ring है वह आपको इस तरह से दिखेगी जैसे कि मैंने बताया four member ring जो है जनरेल इसका structure जो है bent होता है अगर उसमें double bond आये जाएगा तो वो क्या बनेगी फ्लैट सिस्टम बनेगी यहां पर जो है वो क्या है वो bent structure है जैसे कि मैंने वो बताया था जो ring के नीचे की side में है इसे रीचे की side है जहां पर क्या bent ring है वहां पर ring cavity है इस side में क्या है downside में इसके ring की cavity है उस side में steric repulsion जादा होगा क्योंकि यहां पर चुप hydrogen present है वो क्या करेंगे एक दूसरे के साथ repel करेंगे और आने वाला जो group होगा वो उस side से नहीं आ पाएगा क्योंकि ज्यादा steric repulsion वहां पर present है अगर उस side में steric repulsion present है तो आपका जो भी आर ग्रूप होता यह system पर कौन से side में रहेगा यहां पर ना कोई axial होता है ना कोई equatorial होता है तो यह जो आर ग्रूप रहेगा वो रहेगा आपकली less hindered side यह जो ring cavity है या फिर जिस साथ में bandering हो चुकी है उसके opposite side में आपको क्या करना है उस आर ग्रूप को रखना पड़ेगा तो आर ग्रूप जो है वो अभी के लिए हम आजूम करते हैं अग side में present है क्योंकि क्योंकि वुस side में steric repulsion है अब देखो अब क्या होगा आप hydride and transfer करोगे अब hydride and transfer किस side से होगा यह minus transfer कि side से होगा जैसे कि मैंने बताया है यह minus transfer होता है less sterically hindered side से जब भी कोई reaction होगी तो reaction होगी lesser sterically hindered side से क्योंकि अगर इसा होता है तो approach करना उसे easy होगा कम energy spent होगी तो यहां पर जब भी attack होगा इस system पर तो हम इसे इस तरह से निकाल देते हैं यह आर्व रूप है उपर की तरफ और आपको क्या करना है यहां पर जो कार्बोनील है उस पर attack करना है तो कार्बोनील पर जब करेगा तो नीचे की साइड से अब attack होगा जींकि!" कविटी है क्योंकि आार्व चिस साइड में होगा अभी उस सैड में aug no theology जादा होगा समझ गथ दिस साइड में अभी के लिए र लूप है उस सेड में ओकि तो अभी के लिए हमें क्या करना है नीची की साइड से downside से क्या करना है attack करना है तो o- जो है ऊपर की दरब जाएगा और आपका जो nucleophile मतलब h जो है वो इस side के नीची की side में रहेगा तो इस तरह से क्या करना है इसका product formation करना है और इसमें किस तरह से stereo selectivity decide करते हैं यह आपको understand करना पड़ेगा तो यह o- h होगा यहां पर h होगा और r group तो जब भी इसको आप लिखोगे cyclic form में तो यह cyclic form है इसमें लिखोगे तो देखो यह जो r group है यह जो r group है यह r group और o-h group same side में रहेगा और o-h side group जो है उस same side में रहेगा तो इस तरह से आपको four member ring system में stereo selectivity decide करने पड़ेगी आके चलते हैं और देखते हैं next cyclic system जो की है five member अब देखो five member में जो भी reactivity होती है जापके stereochemistry जो हम decide करते हैं वहाँ पे stereochemistry हम six member की तरह ही एजम करते हैं अब देखो six member जो होते हैं वह cyclohexane है और cyclohexane जो है वह चेयर फॉर्म स्टेबल है अब देखो यहाँ पर आपके पास यह चेयर form मिल जाएगी यह जो चेयर form है आपको करना क्या होता है अगर इस चेयर form को आपको चेयर form जो है वह आपको five member के लिए क्या करने है बनानी है तो आप क्या करो यहां से इस जैर फॉर्म को कट करतो और यह carbon और यह carbon क्या करो अटैज कर तो यह carbon प्लीटार बंद दोनों क्या करो अटाच करो तो यह जो सिस्टम है यह आपकी यह बन जाएगी साइक्लो पेंटेन कि लिए इसका मतलब की लिए यह सिस्टम बन जाएगी अब देखो यह जो सिस्टम है यह आपकी एक के तरह दिखेगी तो फाई मेंबर डिलिंग इस्टम जो होती है उसे जनरली इन उलो फॉर्म में ड्राउ किया जाता है तो अगर यह इन वलो फॉर्म में है जो कि इससे बनता है छेयर फॉर्म से ही आपका बन रहा है तो यहां पर भी एक्जियल और एक्टूरियल होगा जैसे हम चेयर फर्म में एक्जियल एक्टूरियल लिखते हैं उसी तरह से आप क्या करोगे यहां पे भी एक्जियल और एक्टूरियल को लिखोगे ओके एक्जियल और एक्टूरियल लिखोगे तो देखो यह जो पोजीशन्स है इसमे और ग्नल पर अज सब्सक्राइब को हिंद संथी तो इस गया दए पढ़ना प선नथीति हो मुह दाव है यह त्योट्रींड क्षील में इस तो आपको सिल में दीखंग, तो आपको इसले में।क्ण डींहें तो आर्षक्ति देंग घ्याग कर्यों करते हैं, यह हम चेयर फॉर्म की तरह ही लिखते हैं इसी तरह से हमने क्या किया है चेयर फॉर्म में भी देखा है अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा स्टीरियो सेलेक्टिविटी इन साइकलिक सिस्टम पार्ट यह तो आप चैनल पे जाके उसे देख सकते हों तो इस तरह से जो है वो इसमें सबस्टुट्टी एन फोंगे five member system पर उसके बाद हम इसकी reactivity की देखते हैं कि किस तरह से react करेगा जैसे कि देखो यहां पर ये एक five member system है जिसमें क्या present है कारबनील प्रेजेंट है तो हमें क्या करना है निक्लियोफिलिक अटाक करना है इसे कार्बोनील पे हैं तो जैसे मैंने बताया हम इसे ड्राउ करते हैं चेयर फॉर्म से ही या उसकी तरह पर एक्चुली यह इन्वॉलो कि यहां पर हम क्या करें इस दोनों कार्बन को ही जोड़ रहे हैं और यह वाला पार्ट जो है वो कट कर रहे हैं बाकी पूरा सिस्टम आज इस है तो यहां पर होगा क्या जो स्मॉल निक्लियोफिली ग्रूप होगा स्मॉल निक्लियोफिली ग्रूप होगा वो एक्जियल पोजिशन से अटैक करेगा और जो बल्की निक्लियोफिली ग्रूप है वो क्या करेगा बल्की निक्लियोफिली की क्योटूरियल पोजिशन से अटैक करेगा तो यहां पर आपको दिखेगा लीतियम अलिमिनियम हैड यह जो ग्रूब है यह एक्जियल पूजिशन से क्या कर रहा है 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 एक्जियल से नहीं कर पाएगा क्योंकि अग्जियल से अगर करेगा तो वहां पूवे ज्यादा रिपल्शन होगा जिसे हमने देखा था कहां पे हमने देखा था चेर फॉर्म में यहां पे वन थ्री डाइक्जियल इंटराक्शन की वजह से बलकि ग्रूप एक्टूरियल पूजिशन से अटैक करना पसंद क करेगा और इंट जो है आपका एक्जियल पूजिशन पे जला जाएगा तो यहां पर इस तरह से हम क्या करते हैं स्टिर्यू सिलर्टिविटी की बात करते हैं तो मेजर और माइनर प्रोड़ॉक्ट बनता है बस mask जिसमें एक कोई मेज़र होगा लीटियम हैड राइड की के केस में हाइड्राइड एक्टूरियल पोजिशन से ट्रांसवर्ट किया जाएगा ओके देखते हैं नेक्स्ट एक्जामपल देखो यहाँ पर एक एक्जामपल है हमें क्या करना है सबसे प्लें करना है एक्ज प्लस केटिलेस्ट है तो क्या होगा यह प्रॉट्ट नेट हो जाएगा उसके बाद देखो क्या होगा यह ऑक्षजिगैंट करेगा यहाँ पर जी किस में करणवर्ड होगा ओएच में तो चलो मैं इस का क्या कर देखता हूं प्रोडक्ट लिग देता हूं मेकानिजम करते हैं और देखते हैं कि सबसे प्ले प्रोडक्ट क्या बनेगा यह ओएच यहां पर पी एच यह ओएच बनेगा जब कार्बोनील पर अटाग इसके बाद क्या होगा आपके पास ऐसे डी कंडीशन है फिर से यह जो अक्षीजन है वो प्रोटनेट हो जाएगा और उसी ताइम पीजी डीफलीक अटाग करेगा और ओएच चला जाएगा इस तरह से यहां पर साइक्लिक सिस्टम बनेगी साइक्लिक प्रोड़क्ट का फ सीॉड़ दवल वाण ओड ओओ उसके बाद यहां पर कारवन उस कारवन पर क्या प्रेजेंट है अब टर्शरी डुटाइल ग्रूप उसके बाद फिर से ऐक्षीजन यहां पे पी-च हु प्रेज़ेंट रोड़क्ट बतानी है, क्या ये same side में है, या फिर opposite side में रहेंगे, ये हमें क्या करना है, बताना पड़ेगा, अब इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हमें किस form में लिखना पड़ेगा, इनवलोफ फॉर्म में लिखना पड़ेगा, तो मैं इसे क्या कर देता हूँ, इनवलोफ फॉर्म में लिख देता हूँ, उसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी स्टेरोगे में इसकी decide करेंगे, तो यहाँ पर oxygen और इस पोजिशन पर मैं oxygen आड़ कर देता हूँ, और उसके बाद जो ग्रूप है, वो यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर कार्बोनील, अब देखो, जो भी ग्रूप्स हैं, वो मैंने यहाँ पर आड़ करवा दिये, अब देखो, इस टर्शिल विटाइल ग्रूप को क्या करना है, पी एच को कार्बोनील के एडजसेंट कर्बन पर, टर् होता है, जब भी हम चेयर फॉर्म की बात करते हैं, तो चेयर फॉर्म में आर ग्रूप कहां पर रहता है, आर ग्रूप एक्टूरियल पोजिशन पर रहता है, अगर वो बलकी है, तो कहां पर एक्टूरियल पोजिशन पर रहता है, तो अगर हम इसकी बात करें इस कार्बन क तो इसका axial position ये हैं और equatorial position पर ये हैं मतलब ये क्या है इसका tertiary virtual group equatorial position पर रहेगा हम P-C बात करें तो यहाँ पे होगा इसका axial position और यहाँ पर जो है इसका equatorial position ये प्याएज गुरूप जो है equatorial position पर रहेगा तो pH और tertiary vital दोनों के दोनों जो है वो equatorial position पे रहेंगे और यहाँ पे equatorial position जो है actually कहां पे होती है downside में होती है दोनों hydrogen जो है वो upper side में रहेंगे तो इसके according अगर हम इसको साइफी से cyclic form में draw करें तो यहाँ पे सी डबल बॉन ओ उसके बाद pH ओ और यहाँ पे यह जो है downside में रहेगा और दोनों सब्स्टिट्रियन सेम साइड में रहेंगे मतलब इन दोनों की position क्या है यह दोने एक दुसरे की respect में सीस है तो इस तरह से हम five member में भी किसकी तरह six member की तरह ही क्या कर सकते है अब देखो आगे क्या करना है आगे इसकी हमें करनी है reaction इसकी reaction करनी है फीज से इसके साथ LDA के साथ अब LDA क्या है यह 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 बेस है तो बेस फीज से एसिडिक प्राटॉन को निकालेगा तो अगर आपने यहां पर इनुलेट का formation को का तो अगर आपने यहां पर इनुलेट का formation किया देखो ओ माइनस यहां पर डबल बॉन ऑक्षिजन टर्शिल उटाइल ग्रूप अक्षिजन और यहां पर पिएच अब देखो अब क्या करना है इसकी reaction करनी है फीज से किसी आरेक्स के साथ किल हलाइड के साथ तो मैनस क्या करेगा मैनस इससे इनुलेट ऊमायनस यहां पर आएगा इनुलेट फोप अटा करोगे और एक्स ग्रूप पर एक्स मैनस चला जाए तो अब जो है वह प्यज पीजिस पोजिशन पे प्रिजंट है उस पोजिशन पे यह आर ग्रूप भी आ आने माला है तो यह यह है पी एज और यहां पे आर ग्रूप भी आएगा और कार्बोनी फिर से आप लिखोगे अब मुझे क्या बताना है इसके पहले देखो था क्या कि यह जो ट्रक्षिल बिटाइल जो है वो डाउन साइड में था और पी एच देखो पी एच यहां पे क्य प्रेजेंच है पर जब यह रियाक्षिन होगी तो पि एच और ऐ इसकूसöd क्या होग Ein ंma होगा और आर का साइड में होगा यह हमें क्या कर ना है जंब करना पड़ेगा क्या यहां पर मिट डवादर और हमें देखना पड़ेगा तो देखते हैं इसको convert करना पड़ेगा किसमें फिर से convert करना है आपको envelope form में तो जैसे मैंने यहाँ इसे लिखा वा था फिर से हम उसी form में इसे लिखते हैं इस पर यहाँ पर oxygen जी और दो और बीवरेय क्यान कडिखों सब्सक्राइब गरेड़ पर मेरा निकाल दिया टर्श्रिविताइल कहां पर हैं अब देखों अब यह जो प्यर्डूप है यह कहां पर है और गुर्डप कहां पर रहेगा देखो जब यह आर गुरुप आया तो किस सिस्टम पे आया है ठीक है डबल बॉन के करवन पे आया है तो हम ने देखा है कि हम जब भी साइक्लो हैक्जीन में रियाक्शन कर वाते हैं इसके बेले-बाला पार्ड भी मैंने साइक्लोहेक्जिन पे वीडियो बनाया है अगर आपने नहीं देखा तो फिर से देख लीजिए तब आप जाके आपको यी कंसेप्ट समझ में आएगी तो मैंने बताया था कि जब भी हम साइक्लोहेक्जिन की डबल बॉंड के थू अटाक करते हैं या फिर सब्सक्राइब डबल बॉंड पे आटक करते हैं तो एक्जियल पोजिशन से ही आपको अलवेज अटाक करना है मतलब जो भी डबल बॉंड पे ग्रूप आएगा वो अलवेज एक्जियल पोजिशन पे ही रहेगा मतलब यहां पर भी जो है जैसे कि हम six members में करते हैं वैसे ह हमें यहां पर five membed में ही करना है तो यहां पर जो आर ग्रूप आएगा वो axial position पर रहेगा तो अगर मैं के बात कुरूए इस कर्बन की तो इसकी यह axial position होती है और ग्रूप एक्जेल position पर मतलब pH ग्रूप जो है वो equatorial position पे जाएगा तो इस तरह से आपको अभी के लिए क्या करना पड़ेगा stereo chemistry बतानी पड़ेगी मतलब pH ग्रूप जो है वो below the plane है downside में है pH और R ग्रूप जो है वो upside में है तो ये रहेगा अबो ठीक है तो इस तरह से just like six member link five member में भी हम stereo chemistry decide करते है six member के तरह है maximum पेसा ही किया जाएगा बस four member में जब आप करोगे तो वहाँ पे थोड़ा changes आएगा और वो मैंने आपको बता दिया अब इसके बात देखो हमें क्या करना है five member में ही epoxide का formation करना है तो अभी के लिए हम epoxide का formation करेंगे five member में आप जाके इसको open भी कर सकते हो epoxide की reaction भी आगे कर सकते हो इसका part जो है वह हम next video में देखेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं MCPBA की MCPBA है क्या ये एक peroxy acid है MCPBA क्या करता है epoxide का formation करता है ये epoxide बनाता है किस पे इस double bond पे तो double bond पे तो क्या होगा epoxide का formation होगा अब मैं इसका mechanism नहीं बताऊँगा mechanism अब को बताऊँगा तो epoxide जो बनेगा यहाँ पे उसकी हमें क्या करना है स्टीजू किमिस्टी बतानी है मतलब मतलब कौन से side से epoxide बनेगा यह आपको decide करना पड़ेगा तो जब भी epoxide बनता है MCPVA से double bond पे तो epoxide बनेगा less sterically hindered side से less sterically hindered side से सबजगे तो जब भी कोई reaction होती है वोनिए incoming group आता है तो वो कहां से आना प्रफर करेगा less sterically hindered side से जिस side में steric repulsion कम है उस side से तो यहाँ पे अगर मैं इसकी बात करूँ तो देखो यह जो tertiary betile group और यह जो methyl group जो है वो दोनों up side में है जो up side आपकी है वो block है वो side में steric repulsion ज़्यादा है तो यह जो group आएगा यह epoxide जो बनेगा वो actual में बनेगा downside से ओके यह कहां पे बनेगा downside से बनेगा तो इसे हम क्या रहता है downside से बना देते तो epoxide बन गया downside से ओके अब देखो यह तो reaction हमने करवा दी यहाँ पे देखो यहाँ पे क्या है यहाँ पे सबसे पहले NBS है NBS क्या होता यह ग्रोमो सक सिनामा इप और यह BR to generate रहता है यह क्या करेगा BR to generate करेगा मतलब इसकी reaction आपको क्या करनी है double wand के साथ करनी है यह BR यहाँ से चला जाएगा और फीर से जब चला जाएगा BR यह फीर से इस पे निक्रिफिलिक अटैक करेगा तो यहाँ पे BR to generate बनता है जब यह double wand के साथ reaction करता है तो इंटर्शर मिटाइल ग्रूप और यहाँ पे methyl अब देखो यहाँ पे जो क्योंकि अभी के लिए जो अब साइड है वो स्टेरिक लिए हिंडर है वो साइड में स्टेरिक रिपल्शन जादा है इसलिए यहाँ पे जो ग्रूमिनियम इंटर्बिडेड बनेगा यह भी डाउन साइड से ही बनेगा अब यह जो ग्रूमिनियम क्या टायन है यह कहां से बना हुआ यह बना है डाउन साइड से इसके बाद देखो आपको क्या करना है यह जो ग्रूमिनियम क्या टायन बना हुआ क्या भी यह जो थ्री मेंबर बनी है ब्रूमिनियम के साथ इसको इसको उपन करना है अब जब इसको उपन करोगे आप किस से एने वो एज से के साथ मतलब एने प्लस और ओएज माइनस के साथ तो जब उपन करोगे तो आपको क्या करना है इसे डाउन साइड में अगर ये ब्रोमिनियम क्या तायन कहा पर प्रेजेंट है डाउन साइड में प्रेजेंट है आपको अप साइड से इसे ओपन करना पड़ेगा चूंकि ये जो है ये एन्टी ओपनिंग करता है इसकी ओपनिंग जब भी होगी तो कैसे होगी एन्टी ओपनिंग होगी मतले साइड में यह ठीमेंबर लिंग है प्रोमिन के साथ उसके जापोजिट साइड से आपको क्या करना है इसे ओपन करना है तो मैं इसे इस तरह से open कर देता हूं और अब जो ओ एज है, वो कहां पर आएगा? अब वो की साइड में आएगा? अब साइड में आएगा और वियार आउज है वो डाउन साइड में चला जाएगा इस तरह से आगे जाके देखो, अभी भी आपकी पास क्या है? आपकी पास है, तो ओएज क्या करेगा, फेज से यहां से सिदिक फ्रोटौन निकालेगा, यहां पर प्यार को' निकाल देगा. तो इस कैस केस में क्या हुआ है इस केस में इपोकसाइड जो है वो कहाँ पर बन गया भी इपोकसाइड जो है और बहुत इन बन गया है मतलब उपर की साइड में आपने इपॉक्साइड बना है जिस साइड में आपके बल्की ग्रुप प्रेजेंट है यह जो बल्की ग्रुप जिस साइड में है उसी साइड में आपने इपॉक्साइड बनाया ओके तो इपॉक्साइड आप स्टेरिक लिए लेस रिपल्शन जिस साइड में हैं उसे साइड में भी बना सकते हैं और N-B-S-N-E-O-S के साथ उसके अफोधिर साइड में भी बना सकते हैं तो इस तरह से हम इस तरह से हम स्टेडियो सिलेक्टिविटी डिसाइड करें रहे हैं तो जनरली जिस तरह हम सिद्स मेंबर में स्टेरियो सेलेक्टिविटी डिसाइड करते हैं उसी तरह से क्या होगा उसी तरह से थाइट करेंगे तो यह यह जो क्वेश्चन है यह जून टूदाउसन एटीन वह फूचा गया था CSR ने जून 2018 में पूछा गया था NCBBS इपॉक्साइड कहां पर बनेगा इस से इपॉक्साइड किसे साइड में बनेगा तो उमीद है कि आप लोगों को समझ में आया होगा अगर कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट बाक्स में बोल सकते हैं हम नेक्स्ट वीटियो लेक्च्चर में उसका डिस्केशन करेंगे अब आगे जाके देखो नेक्स्ट जो हमारा वीडियो होगा वह और इपॉक्साइड ओपन कहां से करना है अभी के लिए देखो जब हम बात करते हैं और दो नों सैड यहां से उपन कर सकता था इस साइड और अभी के लिए मैंने क्या किया इसे साइड यहांपर फॉड़र्ट जो को एप बन रहा उसके पोजिशन पर कोई इफेक्ट नहीं आएगा प्रोडक्ट के बनाने में इसलिए यहां पर मैंने इसे ही बता दिया और जब भी आप इपोकसाइड की ओपनिंग करोगे तो कौन सी साइड से करना है यह आपको डिसाइड करना पड़ेगा जैसे कि देखो यह जो कार्वन है इसके अड़ेस्ट में इसके मितना मतलब प्रोड़क्ट बनेगा अलग-अलग-बनेगा अलग-अड़े 50 पर इड्यफल करें तो इसलिए हमें क्या करना है करेक्ट पोजिशन पर Даप करके इनिंग करनी पड़े हैं और इसे हम नेक्स्ट-ट गे क्या करेंगे ईस refuse करने व वो आप देख लीजे अभी आगे जाके हम इसकी कम्प्रीट वीडियो लेक्टे से इस बनाने वाले हैं अप्लोड करने वाले हैं आपको इसमें कोई भी प्राब्लेम नहीं आएगा कि अगर कि अगर कि